जय हिंद दोस्तों, आप सभी का अपने Rankpath में बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरे दोस्त, मेरे साथियों, बहुत खुशी की बात है कि SSC CGL का नोटिफिकेशन आ चुका है और हम लोग को मेरे दोस्तों सारी जानकारियां होगी, कैसे भरना है, क्या क्या करना है, है ना। तो सारी जानकारियां आप लोग को देंगे, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों। बस आप इस वीडियो को पूरे तक देखिएगा, क्योंकि मेरे दोस्तों देखिए, अगर आप जो है फॉर्म खुद भर पाते हैं तो मैं तो यही कहूँगा कि आप खुद फॉर्म को भरें। अगर मैं पूरा डिटेल आपको बता दूं तो आप भर सकते हो, इसमें नो डाउट, इसमें कोई डाउट ही नहीं है कि आप नहीं भर सकते हो। सारा अगर एक एक बातों को मैं बता दूं कैसे भरना है, क्या क्या करना है, तो आप भर सकते हो। अगर आप कहीं भरवाते हो दोस्तों साइबर कैफ में जा करके, तो उसे आप बेहिचक एकदम बिंदास माइंड कॉन्स्टेंट करके देखिए। इसका रीज़न क्या है, मैंने अपने आंखों से देखा हूँ कि मेरे दोस्तों जब बच्चे जो है सारा मेहनत करते हैं, प्री निकालते हैं, मेंस निकालते हैं, फिजिकल मेडिकल सब कुछ निकालने के बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाते हैं तो वहाँ पर डॉक्यूमेंट में थोड़ी सी एरर की वजह से वहाँ पर कोई सुनवाई नहीं करता है। अब कितना भी कहते रहो सर हो जाएगा, मैं कर दूंगा, इस साइबर कैफ वाले ने मिस्टेक कर दिया, लोग वो सुनेगा ही नहीं। क्यों नहीं सुनेगा दोस्तों? कोई गलती आपकी है ना, आपने एरर किया हुआ है ना, वो कितने लोगों को सुनते चलेगा। तो इसलिए वहाँ पर आप स्वयं एक एक मीनिंग को देखिए, जब आप फॉर्म भरवाते हो तो एक एक वर्ड्स को देखिए, ताकि दोबारा ऐसी गलती ना हो, है ना। तो इसलिए दोस्तों मैं सारी डिटेल बताऊंगा आप लोग को, सारी चीज़ें बताऊंगा। थोड़ा सा सब्र के साथ वीडियो को पूरा देखने का प्रयास कीजिएगा। अगर अच्छा लगेगा मेरे दोस्तों तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं एक टीचर हूं, मैं पढ़ाता हूं, वीडियो बढ़िया बनाऊंगा। मेरे दोस्त देखिए, यहाँ पर मैंने क्या है SSC official website खोला हुआ है, जो कि मैं यहाँ पर चला आया। ठीक है दोस्तों, जैसे मैंने यहाँ पर आया तुरंत फटाक मुझे दिखा दिया यानी कि SSC का नोटिफिकेशन आया हुआ। देखिए मेरे दोस्तों, ये SSC का नोटिफिकेशन है, जो कि मेरे दोस्तों मैं आप लोग को यहाँ पर आकर के दिखाता हूँ। देखिए ये हमारा जब से मतलब जब यहाँ से आप क्लिक करेंगे इस पर तो आपको यही चीज़ खुल करके आएगा, ये चीज़ है। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं दोस्तों क्या क्या दिया गया है, कितनी अच्छी सी प्यारी सी हम लोग के लिए जो हमारा देश का, ये तो हम देखते हैं तो हमें सच बता रहे हैं गजब का लगता है, क्योंकि मैं एक आर्मी ऑफिसर बनने का सपना था और मैंने कर भी लिया था, लेकिन आप लोग जानते हैं कि किस कारणवश मेरा नहीं हुआ, क्योंकि मैंने यहाँ तक SSB भी क्लियर कर लिया था। तो मेरे दोस्तों ये देखता हूँ तो मुझे बहुत सा अच्छा लगता है। ये मैं अपने पास में, मैं कभी आप लोग को वीडियो में दिखा दूँगा कि मैं बिना फ्लैग अपने रूम में लगाए रह ही नहीं सकता हूँ, मैं अपने पास फ्लैग हमेशा रखता हूँ। आइए तो दोस्तों ये बहुत अच्छी लगती है और आप लोग को भी रखना चाहिए, मुझे बढ़िया लगता है, है ना। चलिए नोटिफिकेशन की बात करते हैं दोस्तों कि नोटिफिकेशन में क्या है, है ना। चलिए आइए देखते हैं। देखिए मेरे दोस्तों यहाँ पर आप लोग को डेट दी गई है, है ना, डेट आप लोग को यहाँ पर दी गई है दोस्तों, डेट दी गई है सबमिट करने का, यानी कि ऑनलाइन जो है ये मेरे दोस्तों 3 मार्च से लेकर 3 अप्रैल से लेकर के आप लोग को 3 मई तक आप लोग का चलेगा, यानी 3 अप्रैल से लेकर के 3 मई तक आपको फॉर्म भराएगा, जिसमें आप लोग को मेरे दोस्तों 3 मई तक, यानी कि 3 मई तक आपको 5 यानी कि 11 बजे तक आप लोग को फॉर्म भर सकते हैं।
इसके बाद में तो date of time making the payment करने के लिए तो 4 मई तक आप पेमेंट करते हैं 11 बजे रात तक, है ना। डेट ऑफ पेमेंट तो कल आप लोग ये देखिए 5/5/2023 तक है, 7/5/2023 से 8/5/2023 तक 3 बजे तक ये आपका दिया गया है window of the application from the correction payment, यानी अगर आप पेमेंट किए कोई करेक्शन होता है तो इसको आप 7 मई से 8 मई तक आप कर सकते हैं पेमेंट करना। Tentative schedule of the tier 1 computer based examination, यानी मेरे दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको जो है टीयर 1 जो होगा वो आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, और मेरे दोस्तों टीयर 2 भी है वो भी क्या होगा मेरे दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड ही एग्जाम होगा। जुलाई में होगा मेरे दोस्तों, सॉरी जुलाई में होगा मेरे दोस्तों, है ना, जुलाई में होगा। और जो है टीयर 2 के लिए टू बी नोटिफाइड लेटर, यानी आपको नोट लेटर आएगा, इसका भी नहीं जिक्र है, मतलब आपका टीयर 1 का जिक्र हो चुका है कि जुलाई में इसका पेपर होगा। मैंने पहले भी आप लोग को वीडियो में बता चुका हूं इस बातों को। आइए दोस्तों देखते हैं आगे कार्यक्रम को बताते हैं। अब यहाँ से मेरे दोस्तों ये है पेमेंट वाली बात है, तो पेमेंट वाली मैं सेपरेट वीडियो बताऊंगा ताकि आप लोग को फॉर्म भरने में अभी 1-2 दिन तक वेट कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे दोस्तों अभी साइट चल रही है, आप लोग भरना है अभी फिलहाल 2-4-5 दिन के अंदर में भर लेना है मेरे दोस्तों, क्योंकि बाद में मत सोचिएगा, हो सकता है कि क्या होता है कभी सर्वर का प्रॉब्लम होती है तो कभी पेमेंट फंस जाता है, बहुत सारी तकलीफें झेलनी पड़ जाती है, इसलिए अभी 1-2-4 दिन भर लीजिए, मैं पेमेंट वेमेंट सब बता दूंगा आप लोग को। ऐसे भी आप लोग पढ़े होंगे क्योंकि सीजीएल वाले जो बच्चे हैं वो ऑलरेडी सब कुछ जानते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, मेरी कर्तव्य है आपको हर चीज़ गाइड करना, हर बातों को बताना। जैसे मैं पढ़ाता हूँ तो एक एक पॉइंटों को आप बच्चे को बताता हूँ, मैं सोल्यूशन कराता हूँ तो एक एक बच्चों को एक एक चीज़ों को बताता हूँ। उस वजह से मेरा ये भी कर्तव्य बनता है कि आपको सही डायरेक्शन में लेकर जाना, सही तरह से बताना हर चीज़ को, कौन सा पोस्ट आपके लिए बेस्ट है, आप कौन से पोस्ट को प्रेफर करना चाहिए, किससे आपको लेना चाहिए, सारी चीज़ बताऊँगा। आइए दोस्तों यहाँ पर तो ये लेवल 1 लेवल 2 के लिए जो है आपको बताऊंगा सारी बातों। लेवल 3 लेवल 6 है, लेवल 5 है, लेवल 4 तक है, है ना, यहाँ तक बातें हो गई है दोस्तों। ये मतलब पेमेंट की बातें हैं, मैं सारी बातें बताऊंगा। एज की बात होती है तो एज के लिए मैं बता दे रहा हूँ मेरे दोस्तों कि जो लेवल जो है मेरे दोस्तों, लेवल जो 6 7 वाले में है, एज लिमिट की बात करते हैं तो 1/8/2023 तक की गिनती होगी, यानी 1/8/2023 तक की गिनती होगी। देखो पहला में है for the post of whiching age limit to 18 से 27, यानी मेरे दोस्तों कह रहा है which age limit is 18 से 27, mark candidate must be have been born not earlier than 2/8/1996 and not lesser than 8/8/2005, यानी 1/8/2005। यानी मेरे दोस्तों ये कहने का मतलब समझ रहे हैं आप लोग, करें कि 18 से यानी कि जो है 2/8/1996 से पहले वाले बच्चे नहीं भरेंगे, और मेरे दोस्तों 1/8/2005 के बाद वाले, यानी कि मतलब कि जैसे 2005 के बाद 2006 वाले नहीं भर सकते हैं, 2007 वाले ये सब नहीं भरेंगे, याद रखिएगा। दूसरा मेरे दोस्तों for the post of Which age limit है, यानी 18 से 30 की बात करते हैं मेरे दोस्तों। तो candidate must be has been born on the earlier than 2/8/1993। इसमें जो है मेरे दोस्तों 2/8/1993 से यानी 92 91 वाले नहीं भरेंगे, और यहाँ पर 2003 वाले यानी 4-5 वाले नहीं भरेंगे फिर, है ना, ये बात को याद रखिएगा। लास्ट है यानी थर्ड में बात करते हैं for the post of wishing the limit यानी 18 से 30 की बात करते हैं, वो 18 से और 20 से 30 था, 18 से 30। The candidate must have been born earlier than the 2/8/1993, इसमें 1993 से है, और यहाँ पर थोड़ी सी बातें चेंज किया गया है मेरे दोस्तों, वो है 1/8/2005, इसमें था 1/8/2003, यहाँ पर 1/8/2005 मेरे दोस्तों, ठीक है ना। अब बात करते हैं थोड़ा जो मैंने बोला था एक पोस्ट हम लोग का 32 वाला भी है, 18 से 32 की बातें हैं। तो यहाँ पर देखिए दिया गया है कि 2/8/1991 से 1/8/2005 तक, यानी 2/8/1991 से पहले यानी 90 वाले नहीं भरेंगे इसमें, और मेरे दोस्तों 2005 यानी कि आपका 6-7 वाले नहीं भरेंगे इसमें। ये बातों को याद रखिए, यही चीज़ का इसके कहने का मतलब है दोस्तों, है ना। आगे कार्यक्रम को बढ़ाते हैं, देखिए अब है मेरे दोस्तों कैटेगरी वाइज क्या क्या है। एज रिलैक्सेशन की बात कर लेते हैं, थोड़ा सा एज रिलैक्सेशन जरूरी है मेरे दोस्तों, जब मिल रहा है तो हमें फ़ायदा उठाना चाहिए। Age relaxation beyond upper age limit, यानी मतलब जिनका मतलब एज खत्म हो गया है वो इसका फ़ायदा उठाते हैं मेरे दोस्तों। देखिए कैटेगरी वाइज दिया गया, SC ST के लिए 5 साल का एज रिलैक्सेशन है, OBC के लिए मेरे दोस्तों है 3 साल का, PWBD यानी कि अनरिजर्व के लिए मेरे दोस्तों 10 ईयर्स के लिए, PWBD यानी OBC के लिए दिया है मेरे दोस्तों 13 साल के लिए, और SC ST के लिए 15 साल के लिए दिया गया है। एक सर्विसमैन के लिए यानी ESM जो एक सर्विसमैन होते हैं उनको 23 ईयर का after the duration of the military service क्या था retired for the actual age as on the close date, है ना। ये सारी चीज़ें यानी कि मिलिट्री वाले के लिए ये बातें बोली है, है ना। आगे की बात करते हैं दोस्तों। एप्लीकेशन फ़ीस जो है देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस दे दिया है मेरे दोस्तों 100 रुपया, है ना। यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस जो आप लोग का दी गई है दोस्तों वो 100 रुपीज़ है ना। और SC ST के लिए वुमेंस के लिए दिया होगा कैंडिडेट्स एंड इतना भी शेड्यूल्ड कास्ट यानी SC ST and personal benchmark distributed the PW and the serviceman and employed the payment free। मेरे दोस्तों कह रहा है कि वुमेन्स के लिए जो SC ST वाले हैं, है ना, उन लोग के लिए ये सब बाकी जो आप लोग देख रहे हैं SC ST है ना, PWBD, ex serviceman है ना, इन लोग के लिए क्या है मेरे दोस्तों देखिए फ्री है। क्या है मेरे दोस्तों फ्री है, मतलब उन्हें जो है फॉर्म मतलब कि फीस नहीं देने हैं, इस बात को याद रखिएगा। चलो आगे, अगर कह रहा है कि आप जो है करेक्शन करते हैं, देखिए यहाँ पर मेन है ये, इसको बातों को याद रखिएगा। अगर आप करेक्शन करते हैं तो चार्ज 200 लगेगा। और मेरे दोस्तों correction in the resubmitted modified इस बात को करते हैं आप फर्स्ट टाइम तो आपको 500 रुपये लगेगा। कितना लगेगा मेरे दोस्तों 500 रुपये लगेगा। इस बातों को भी आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। 500 रुपये आपको लगना, मतलब कि आप ऐसे समझिए कि आपको 500 रुपये एक्स्ट्रा भरना पड़ जाएगा। एग्जाम सेंटर एंड कोड, देखिए आपको एग्जाम सेंटर यहाँ पर दी गई है, है ना, कहाँ कहाँ होगा सारी सेंटर आपको दी गई।
भागलपुर, क्या दिया, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, आगरा, बरेली, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ और फिर इसका मेरठ, प्रयागराज, वाराणसी, ये सारी चीज़ें दी है। सेंट्रल बिहार एंड उत्तर प्रदेश के लिए है। बाकी अपना अपना जैसे ईस्ट रीजन के लिए, ईस्ट के लिए दिया, ER के लिए अलग होंगे, मतलब सबका अलग अलग दिया। आप अपना भर लीजिएगा जहाँ पर भी होगा। आप लोग बिहार में जैसे बिहार उत्तर प्रदेश के बच्चे क्या करें, इसको भरेंगे, यहाँ पर सेंटर डालेंगे। ER वाले क्या करें, इस सेंटर को डालेंगे, है ना। देखिए यहाँ पर दिया गया है सब कुछ चेक करने के लिए, जो भी है आप लोग यहाँ पर देख ले सकते हैं। Address of the office and website आप जा करके वहाँ से देख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है दोस्तों। चलिए यहाँ पर सारी चीज़ें दी गई है, इसको आप लोग पढ़ लेंगे। लेकिन मैं इसमें कोई दिक्कत नहीं, आप जब भरेंगे तो आपको खुद मालूम है कि आप बिहार से भर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश से भर रहे हैं, आप गुजरात से भर रहे हैं, वेस्ट बंगाल से भर रहे हैं, कहाँ से भर रहे हैं, आपको खुद मालूम होगा। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। आगे देखिए यहाँ पर एग्जाम दिया मैंने पहले ही बताया था, टीयर 1 टीयर 2 हो गए, दो एग्जाम हो गए। आगे भी बात करते हैं, है ना, और भी आगे होती है, ठीक है दोस्तों। और शेड्यूल ऑफ टीयर 1 एग्जामिनेशन, देखिए यहाँ पर मेन है, मुझे ये बताना था आप लोग को, मैं इसी को कभी से ऊपर नीचे देख रहा था। देखिए कर है दोस्तों, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर एग्जामिनेशन शेड्यूल की बात करते हैं दोस्तों। देखिए हमें टीयर 1 में क्या क्या पढ़ना है, टीयर 1 में क्या क्या पढ़ना है मेरे दोस्तों, यानी आपको रीजनिंग पढ़नी है। रीजनिंग आपको आएंगे दोस्तों वो है 25 मार्क्स के होंगे, 25 क्वेश्चन होंगे, 50 मार्क्स के होंगे। टाइमिंग आपको बता रहा हूँ मैं, आप ही रुक जाओ। जनरल अवेयरनेस 25 क्वेश्चन होंगे, 50 नंबर के होंगे। फिर उसके बाद में मैथ जो होंगे वो आपके होंगे मेरे दोस्तों कितना, 25 क्वेश्चन होंगे, 50 मार्क्स होंगे। और इंग्लिश का कंप्रीहेंशन जो होंगे 25 मार्क्स होंगे, 50, यानी कि टोटल हमारे हो गए कितना, 200 मार्क्स, है ना। और आपके कितने क्वेश्चन हो जाएंगे, 100 क्वेश्चन, यानी मेरे 100 क्वेश्चन जो होंगे वो 200 मार्क्स होंगे, 100 क्वेश्चन 200 मार्क्स, ठीक है ना, याद रखिएगा। टाइमिंग है 1 आवर, है ना। और ये तो मुझे इससे कोई मतलब ही नहीं रहता, इसमें बच्चे आएंगे तो वो जानते हैं कि 1 आवर 20 मिनट, 20 मिनट वो लोग को एक्स्ट्रा मिलता है। अगर 60 मिनट का होता है वो लोग को 80 मिनट मिलता है, ठीक है ना। इस बातों को याद रख लीजिएगा। तो ये आपका है 100 क्वेश्चन होंगे, 200 मार्क्स के होंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए टीयर 2 की बात करते हैं। देखिए टीयर 2 में क्या क्या दिया गया है हमारे दोस्तों शेड्यूल, यानी टीयर 2 में बात करते हैं थोड़ा सा। टीयर 2 में, तो टीयर 2 में पेपर 1, देखिए ध्यान से, पेपर 1 होंगे टोटल। देखिए यहाँ पर क्या क्या दिया गया है पेपर 1 में, इसके लिए ही तो लड़ाई हो रहा था बहुत दिनों से।
सब्जेक्ट है दोस्तों, सब्जेक्ट में बात करते हैं तो session 1 2 hour and 15 minutes के होंगे पेपर 1 में। सेक्शन 1 देखते हैं, modular 1 and mathematic ability, medical 2 reasoning and general knowledge में तो रीजनिंग ऐसे मान लीजिए टोटल होंगे 60 क्वेश्चन और 80 मार्क्स के, एक क्वेश्चन 3 नंबर के, 1 our for each section, यानी 1 घंटा एक सेक्शन को मिलेगा मेरे दोस्तों। बाकी वो लोग को मालूम है आप लोगों को क्या क्या होते हैं। सेक्शन 2 में बात करते हैं तो इंग्लिश एंड इंग्लिश लैंग्वेज होंगे, इंग्लिश हो जाएगा और जनरल अवेयरनेस होगा, जिसमें आपको 70 क्वेश्चन होंगे, यानी इंग्लिश के 45 होंगे और जीएस के आपके 25 होंगे। टोटल ये भी 70 क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन 3 नंबर के होंगे जो कि।